जैसी कृष्ण, जियोतिस जीवन और अध्यात्म चैनल में आप सभी का स्वागत है। सुरियोदेव सुरियास्त, चंदरोदेव चंदरास्त यही पंचांग का बूलादा है। चंदरमा, शाम को साथ बजकर साथ मिनिट तक मेख का चंदरमा रहेगा, फिर उसके बाद में व्रशब का चंदरमा लगेगा। अब नक्षत्र, दोफर में एक बजकर चौतिस मिनिट तक बरणी नक्षत्र रहेगा, फिर उसके बाद में कर्ति का नक्षत्र लगेगा। अब योग, शाम को पाँच बजकर चालेस मिनिट तक सोभागी योग रहेगा, फिर उसके बाद में सोभन योग लगेगा। अब कर्ण, सुबह 8 बजकर तेपर मिनिट तक नाग कर्ण रहेगा, फिर रात्री में 7 बजकर 35 मिनिट तक किस्तुग्ण कर्ण रहेगा, फिर उसके बाद में बव कर्ण लगेगा। अब बंगला तारिक, आज बंगला वैसा अगमास के 26 तारिक है, अब अगनिवास, आज अगनिवास पुर्थवी पुरोने से हवन के लिए शुब रहेगा अब सरवासिधी योग, दोफर में 1 बजकर 34 मिनट से, कल सुबह 5 बजकर 58 मिनट तक सरवासिधी योग रहेगा अब आज जन्में बच्छों के नामात सरव राशी, आज जन्म लेने वाले बच्छों के नामात सरव होंगे ल, ल, ली, लू, ले वराशी होगी मेकरासी अब नक्षदर पाया आज जन में बच्छों के नक्षदर का पाया होगा सोने का पाया अब बात करते हैं वैशाग मास की आज वैशाग मास का पंदरवा दिन है आज वैशाग की देवकारे अमावश्या है पीपल को जल चढ़ाएं, गायों, कबूत्रों, आगंदुकों को डांड पुन्य करें अब रितु कौन सी है? अब ग्रिस्म रितु है और सूर्य उत्राण है अब आज काते होआर आज देवकार्य अमावश्या है वा स्री सुक्र जैनती भी हाज है अब कलकात्योहार, कल वैशाग सुक्ल परतिपदा वा चंद्र दर्सन है अब सूर्य उत्राण है, आज इस्टंडे टैम से सूर्य उत्राण सुब पांच बजकर उन्साथ मिनट पर वा सूर्यास्तों का शाम को साथ बजकर और दस मिनट पर अब चंद्रोदे, आज चंद्रोदे अमावश्य होने पर आज चंद्रोदे नहीं होगा अब आज का ग्रह विचार में सूर्य मेक राशी में, चंदर मेक में, मंगल मीन में, बुद्य मीन में, गुरू वर्षब में, सुक्र में, सनी कुम में, राहू मीन में और केत्तु कन्य राशी में इस्तित है अब आज का चोगडिया है, सुबह 5 बचकर 9 मिनिट से, 9 बचकर 17 मिनिट तक लाब और अमरत का चोगडिया रहेगा, फिर दिन को 10 बचकर 56 मिनिट से, दोफर में 12 बचकर 34 मिनिट तक शुब का चोगडिया रहेगा, फिर दोफर में 3 बचकर 52 मिनिट से, और शाम को 5 बचकर 31 म अब राहुकाल, आज राहुकाल है दोफर में 12 बजकर 17 मिनद से और एक बजकर 18 मिनद तक राहुकाल में कोभी शुब कारणी होगा। अब दिसासुल, आज उत्तर दिसा में दिसासुल होने से उत्तर दिशा की यात्रा को टालें, अगर आपशेक हो तो भगवान को पुस्प जड़ा कर फिर यात्रा करें। परन्तु पूर्व दिशा में सनमुक चिन्वा होने से पूर्व दिशा की यात्रा करना सुब रहीगा तो दोस्तों ये था आज का विश्य संपूर्ण पंचांग कल के संपूर्ण पंचांग के लिए आप जुड़े रहें आपके अपने जोती जीवन और द्यात्र चैनल से जैसे कृष्ण